नमस्कार न्यूस वर्ल्ड इंडिया देख रहे हैं आप और आपके साथ हूं मैं कावेंद्र चौहाँ बीते कई दिनों से जब साड़े चार साल पूरे हुए योगी सरकार के तो ऐसे में लगाता इस तरीके की बाते की जाती रही कि आखिर दंगा क्यों नहीं हुआ आखिर मुद्दा क्या है ठोस मुद्दा क्या है ऐसे में शाहीन बाग का एक आंदोलन था जहां पर सरकार और प्रदर्शनकारियों के बीच धरने पर जो लोग बैठे थे उनके बीच लगाता जो बाद विवाद था वो चलता जा रहा था दोनों तरफ की पार्टिया अपनी अपनी बातों पर अडिक थी अंजाम क्या हुआ अंजाम हुआ दंगा पूरे दिल्ली में दंगे हुए लाखो करोणों की प्रॉपरटी जलकर खाक हो गई किसी का सुहाग मिड़ गया तो किसी बच्चे के सर से उसके पिता का साया हट गया तो इसलिए आज हम कह रहे हैं ये जो किसान आंदोलन है इसकी अती हो चुकी है क्योंकि बार बार इस तरह की की बाते उठती आ रही है कि यही होना था उन्जाव फिलाल सिर्फ नौकी गई है चांड, बिलकुल, क्योंकि अती इसले कहेंगे इसको, कि किसान अंदूलन लगातार बीते 11 महीनों से जारी है, लेकिन अब जैसे कि पूरे उत्तर प्रदेश में इसको इस नजर से दिखाया जा रहा है, कि ये सियासत का अखाड़ा बन चुका है किसान अंदूलन के नाम पर भिंडरे वाला की शर्ट पहन कर, भिंडरे वाला की टी शर्ट पहन कर, अगर कोई व्यक्ती अपने आपको किसान कहता है, तो वो कितना किसान है, या खुद अंदाजा लगा सकते हैं, अगर कोई व्यक्ती सरकार के खिलाफ, सिर्फ एक सरकार के किसान रोया है हर सरकार में किसान ने आत्मात्याएं की हैं और किसानों की मांगे भी जायस लेकिन वो तब नाजायस हो जाती है जब इनका राजनी तिकरण करती है जाए राकेश ठिकायत अपना शक्ति प्रदर्शन कर रहे हैं ये बात कह रहे हैं कि अब उत्तर प्रदेश का जो चुनाव है उसका जो सेंटर है अब लखीम पुर्खिरी बने का तो इसी पर चर्चा है इसी पर बातचीत है कि आखिर कैसे और आखिर क्यूं एक चेहरे को राकेश ठिकायत को शक्ति प्रदर्शन करने का मौका बार-बार दिया जा रहा है इससे पहले हमने पंजाब में देखा कि किस तरीके से किसानों ने वहाँ पर एक बीजेपी के नेता की शड़ फार ती इसके बाद हमने देखा हर्याडा में किस तरीके से एक बीजेपी नेता का हेलिकॉप्टर उतरने वाला था तो हेलिपैट को तोड़ दिया हेलिपैट को उखार दिया फावडे से पूरा तेस्ट टेस्ट कर दिया इसके साथी बार-बार किसान अंदोलन के नाम पर ये बात कही जा रही है कि जहां भी बीजेपी नेता दिखें जहां भी बीजेपी के कारिकरता दिखें उन्हें मारो उन्हें पीटो तो ये कैसा किसान अंदोलन है इस चीज़ को लेकर अभी तक बाते समझ में नहीं आती आपको थोटी जोटी क्लिप्स दिखाऊँगा तस्वीरे दिखाऊँगा तस्वीरों के जरी आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि किसान अंदोलन के नाम पर क्या राजनीती हो रही है क्या सियासत हो रही है और क्या कुछ ड्रामा हो रहा है तस्वीर नंबर एक देखिए तस्वीर जो आप देख रहे थे ये लखीमपूर खिरी में जो विवाद हुआ था वहीं की तस्वीर है आपने देखा किस तरीके से टीशर्ट जो है उस पर भिंडरे वाला की तस्वीर है मुझे नहीं पता कि किसको कितना ग्यान है लेकिन हाँ भिंडरे वाला एक आतंकी था जिसको हमारी देख की फौज ने मारा था आपरेशन ब्लू स्टार हर किसी को पता होगा तो ऐसे भी ये कौन से किसान है जो भिंडरे वाला की तस्वीर लगाई हुई टी-शर्ट पहन कर वहाँ पर किसान अंदूलन कर रहे है ये कौन सा किसान अंदूलन है और कैसा किसान अंदूलन है तस्वीर नमबर दो देखिए आफ तस्वीर नमबर देखिए अंदूलन कर दो देखिए अंदूलन कर देखिए ये केंद्रे ग्रह राज्यमंत्रिया जैमिश्रा के बेटे की गाड़ी बताई जा रही है उन्होंने सुईकार कर लिया है कि उन्हीं की गाड़ी है हाला कि उन्होंने ये बात सीधर तोर पर कही है कि वो उस वक्त मौके पर मौझूद नहीं थी लेकिन सवाल ये है कि ये लोग जो गाड़ी को गिरा रहे हैं जो गाड़ी को धक्का दे रहे हैं जो एक व्यक्ति को लाटियों से डंडों से पीट रहे है ये कौन है आपको बताया जाएगा कि ये किसान है और ये किसानों कांदोलन है ऐसा कौन सा किसान है जो हमें समझ में नहीं आता कि जिसको हल नहीं चलाना उसको गाडियों में धक्ता देना है जो फसल नहीं बोता फसल पुर्खिरी में एक किसान जो है, अपने आपको तथा-कतित किसान जो कहते हैं, ये नेता जो है, गाड़ी को धख्का दे रहे हैं और एक शक्स की पिटाई कर रहे हैं, सुनने में आप डर जाएंगा अगर इसका MBS शुरू कर दिया मेरे तो, ये जो शक्स जिसकी पिटाई ह तो यह वो बार-बार कह रहा है, बाबुजी आमें छोड़ दो, हम ड्राइवर हैं, यह एक BJP समर्थक का ड्राइवर था, जिसको लाठियों से पीटा गया, मारा गया, इन में से एक समर्थक BJP का वो भी था, जिसको मार दिया गया, उसका चार साल का बेटा, उसका नाम अरु लेनी है, इसके साथ ही पत्रकार की नहीं मौत हुई है, सोचने योग के बात है कि कुछ दिनों पहले ही, राकेश टिकैत ने एक बात कही थी, कि अब जो समय है, वो मीडिया का समय है, अब मीडिया की बारी है, तो अब अगर मीडिया की बारी है, तो क्या उसकी शुरुआत हो चुकी है भूत ध्यान से समझी गई इस बाग को डाकेश्ट क éénट कहा था कि अब मीडिया की बारी है यूकि मीडिया उनकी पोल खोलने लगी थी मीडिया से वो डर गए थे स्के उन्होंने कहा था कि अब मीडिया की बारी है और ऐसे में आज जो ये कल दंगा हुआ है पूरा इसको दंगा बोलूगा जो दंगा हुआ है इसमें एक मीडिया कर्मी की भी जान चली गई है जियां आठ लोग तो मरे हैं इसके साथ एक और मीडिया कर्मी है जिसकी भी मौत हुई क्लिप नंबर तीसरी दिखाने के आपको अब करते हैं लेकिन एक इंटर साइज सचार किसी को जाने नहीं दे रही है हम अपनी घर से नहीं निकल सकती है यह कहां का लोगतंत रहे हैं समस्चा को ठाने का आप जिंदा लोगतंत के रहे हैं तो आप फिकर्षकी आवाज को जबा देंगे तुए संदर में खौत अगां प्रेस कि रहोंगी आदानी नहीं तो संदर में तंतर होगा लोगतंत सम स्बगें तो जन्दा सचार देगें और ये सचाष रिपना वे सच्जिगना तक रिम्दा पॉर्ण से सटेगरे सरी और रगांदार असके सब्सक्राइग वहां नियुक्त जिका गणायों अजिए लिए कि लिए जो पर खास्त करो तरह कि लिए खास्त करो अगर एक्टिंग की क्लास्स होती एक्टिंग का कोई कॉंपटीशन होता तो हमारे देश के नेताओं को उसकर बहुत शांदार तरीके से दिया जाता यह सर्म माननिय विपक्षी पार्टी के राष्ट्य अध्यक्ष अकले शावत वे समाजवादी पार्टी के यह अभी तक किसान अंदूलन 11 महीनों से चल रहा है गाजीपूर बॉर्डर पर इनको नहीं देखा गया तीकरी बॉर्डर पर इनको नहीं देखा गया इसी के साथ तकीमपूर खिरी के जो सामाने किसान हैं, उनके समस्याओं को उठाते इनको नहीं देखा गया, बहराईज के जो किसान हैं, उनके समस्याओं को उठाते इनको नहीं देखा गया, बस्ती के जो सामाने किसान हैं, उनकी समस्याओं को उठाते नहीं देखा गया, फतेगर, गों विपक्षी पार्टी आगर मुद्दो को भुनाने लगेंगे, सरकार को काउंटर करने का शमय कहा रहेगा, वो सिर्फ मुद्दो को भुनाने का काम करती है, कि यहां ठीक है, चुनाओ सर पर इस मुद्दे को कैसे भुनाया चाहे, और कैसे एक चहरा खड़ा किया चाहे, जो लगेगा कि वो विपक्षी पार्टी का चहरा नहीं है, लेकिन वो है, वो मुद्दो को शकल देगा, मैं बात राकेश टिकैत की कर रहा हूँ, तो राकेश टिकैत ने जो आती की है, जो सियासत का पूरा उन्होंने जो शांग रचा है, जो बंगाल से लेकर, पंजाब से ल जा रहा है, तो एक दम उसके लिए लवजी नहीं है, कई महीनों से किसान अपनी आवाज उठा रहा है, कि उसके साथ गलत हो रहा है, सरकार सुनने को राजनी है, जो हुआ, वो दिखाता है कि ये सरकार एक दम किसानों को पुचलने की राजनीती कर रही है, किसानों को खतम करने की राजबीती कर रही है और ये देश किसानों का देश है ये बीजेपी की विचार धारा की जागीर नहीं है किसानों का देश है किसानों ने बनाया है किसानों ने सीचा है जब बल प्रयोग करना पड़ता है ना इसका मतलब है कि नेतिक अधार सरकार और पुलिस खो के कई लुक्र देखों कि जी से एगर सीधा सवाल एक सामानी आद्मी पूछ सके तो सीधा सवाल ये रहेगा कि आपकी पार्टी कॉंग्रेस पार्टी इतनी बड़ी पार्टी व्हुत्त ख़ंगी फार्च्रने सांथ और दिखता है, महराश्च क्यों नहीं दिखता? उत्रप्रदेश में गंदा समर्ठन, मूलेजो है वो साठें तीन सो कर दिया गया, वहां पर एक सो बाहत्तर है आपको करनाट प्राजस्थान क्यों नहीं दिखता? सिर्फ जहां पर मुद्दा बुनाने के लिए मुद्दे को आग लगाने के लिए आप जा सकती है कानून ओर्डर की धजियां उड़ा सकती है वहाँ जाने के लिए व्याकुल है ऐसे में हमारे साथ अभिशेक पवार साथ जुड़ गए है बारते किसान यूनियन के नेता है अभी क्या कुछ चल रहा है लखनों में क्या हल चल है क्योंकि लखीम पूर खीरी में पूरा हाथसा हुआ है पूरी घटना हुई है पूरा जो मैटर है लखीम पूर खीरी का है लेकिन इससे जादा जो हल चल है वो लखनों में देखने को मिल रही है लखनों में तो ऐसा लग पीछे बैंड करके दिखा है कि जहां पे जो जो रास्ता है आम रास्ता था लेकिन अब लोगों को आने जाने में काफी दिखते हो रही है पुलिस जो है वो अपनी डूटी पर पुरी तरीके से तनाथ हो चुकी है यहां पर जो लोग है आम आद्मियों को जो जमावरा है वो बिल्कुल रोग दिया गया है ट्रैकिक यहां से जो है वो भीवी आईपी मोमेंट यहां से जाधा होते है कमाजवादी पार्टी का तैरल पीज़े रहें पर यहां पर जाना था कुछ तम पहले यहां पर अक्री शादो ने घरना दिया था उन्होंने मांग की ती जह वो गया है चैनली को फिर जोंशाना है लेकिन लखरो में जो पूरी सियासत जो है चल रही है लखनव में पूरी वर्क फ्रेमिंग चल रही है लखनव में पूरी गड़ित बिठाई जा रही है कि कैसे लखीमपूर खिरी को अब आने वाले चुनावों का सेंटर बना चाहिए जो बिल्कुत तो अब इस पर सोचने की जरूत है कि आखिर क किसान अंदूलन अगर किसानों का अंदूलन था तो अब ऐसे में इसको सियासी जो लोग हैं वह क्यों आम किसानों के सर पर बंदूग रखकर कंदों पर बंदूग रखकर अपनी 2022 को जो मंचाय है उनको पूर्ड कर रहे हैं ठीक अभिशेक पमार मेरे साथ जुड़ गया ह आपका स्वागत है अभिशेक पमार जिन चार किसानों की मौत हुई है उनको 45 लाग रुपए देने की गौवर्मेंट ने गोशना कर दी है एक गौवर्मेंट जॉब दी जाएगी बाकि इधर के जो लोग मरे हैं उनको 10 लाग दी जाएंगे ठीक है अब मैं आपसे यह सवाल करना चाहता हूँ कि अभी भी कुछ बचा है देखने के लिए कहने के लिए सुनने के लिए भारतिय किसान यूनियन बहुत हो चुका आपको नहीं लगता कि अब अत्ती हो चुकी है है कि यूं आप उत्तर प्रदेश में आग लगाने में आतूर रूर्फे ऐस्ट कर ने हैं सियासत करिए उत्तर प्रदेश में आप क्यों लगाना जाए मैं लेकिन आप लोगों को पहलें Aboriginal एग बात समाझने पर हो जी समझा Recommand आप मिलनलत रख फट 화डा ह को परिग उअधा अब शेख बोलियो नजे क्या मेरी आवाज आ रिए हाई आ अवाज आ री आ ररी है आ आ है आरी आरे आधेजू सौय आ आरे बोलियो बोलियो नजेखिने ऐते हैं। प्रइम करेंगे है Are you a bijजेपी वालों को घशीड तर मारेंगे क्या भीG JJP वालों को लाटी गर किस अधिकार के साथ मारेंगे आप बिजेपी वाले कहीं भी जाएब आप बीजेपी के नेताओं की शड भाड़ेगे नहीं नहीं एक सवाल है आपसे किसी भी पार्टी का हो आप निताओं के खिलाफ है या फिर आप एक नीति के खिलाफ है अधिया लेकिन जंता जो है आगरोसित हो गई है वो खिसान लोग है वो अगरोसित हो गए है वह भी स्याम को गिरपकारी दे रहा हूँ मुझे भी लोगोंने मेरे घर दे भी करीबाने 50-100 फुलिस वाले लगे हैं या भी से कोवार में निकल पाए यह कहा का बात है अगर मैं यह किसान है यह टीवी पर आपको दिख रहे हूँ यह किसान है यह लाठियों से पीट रहे हैं किसान इतनी यह देखिए लाठियों के साथ पीट रहे हैं किसी किसान को गाडियां पलट रहे हैं आग लगा रहे हैं दंगे कर रहे हैं यह किसान है आप भारती किसान यूनिय आप लाटी से पीट सकतें आप बताईएगा अब शेक पवार दिल पर हाथ रखकर बताईएगा अगर आप किसान है तो किया आप कुछी को लाटी से पीट पीट पर उसकी हत्यां कर सकते चाहिए पीड आकरोशी तो रही है दो में रोज वेड़ा प्रोषित हो गई है इसका क्या मत्तब है पूरे उत्तर प्रदेश में आग लगाने की तयारी है क्या डिया करना है ठाणे चौकें सब जलाने की तयारी है क्या कुछ और यहारा है आपकी क्रफ़ओर नहीं क्यों नहीं हुई इस पर मैं मैं सवाल कर सब्सक्राइब मैं कह रहा हूं आपकी करफ़ओर से नहीं होती जांक पहां है तो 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 में वीडियो दिखाऊ हूं मेरे घर के बाद तरीवन प्राइब नहीं निकलने दे रहे हैं अच्छी बात है घर से बाद निकलेंगे तो आप इसी तरीके से जो आप यूपी में कर रहे हैं जो जगए जगए आप इस तरीके से अब्रव कर रहे हैं अच्छा ठीक है बात बताईए एक बात बताईए एक बात बताईए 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 आप उसकी गाड़ी पर पत्थर चलाएंगे आप पर आप उसकी गाड़ी पर पत्थर चलाएंगे जबादे अब इस तरीके से उत्रा खालिके मुख्या मंति खत्तर जी अब अब शेक प्वार एक तुल भी जे अब अब शेक प्वार बात को समझों बहुत ध्यान से समझेगा ठीकर वंटो वन हमारी बात हो रही है बड़े ध्यान से बाल समझारहों समझेगा पञजाब में आपने विजेपी के विधायक को आप ही के लोगों ने तता कथित किसानों ने विजेपी के व अर्याणा में एक विधायक आने वाला था, एक मंत्री आने वाला था, आप ने उनके आने से पहले हलिपेड खोद दिया, वहाँ पर उनका टेंट उखाड के फेक दिया, मंच को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया, कुछ नहीं हुआ, आप ने तालियां बचाए। यहाँ भी आपकी यही साजिश थी, यही मंचा थी, आप क्या सोच रहें, आप पूरे उत्तरप्रदेश पर जगए जगए गली महले, नुकड चौराओं पर इसी तरीके से बीजेपी के विधायकों को, नेताओं को, मंत्रियों को मारना चाहते हैं, हमला करना चाहते हैं, और अगर आप ऐसा चाहते हैं, अगर पृतिकार की स्थिती बनती हैं, तो ऐसे में जो सामान किसान, जो मरेगा, उचका जिम्मेदार कौन होगा, राकेश ठिकैट नहीं होगे तो कौन होगा, मैं आप से एक सवाल कर रहा हूँ कि राकेश ठिकैट पर 302, 304 क्यों नहीं लगनी चाहिए, इन चार हत्याओं का गुनागार राकेश ठिकैट नहीं तो कौन? अरे भाई, आप यह बोले जाएगे, मुझे भी मोगा देए, आप यह बोले जाएगे, गुस्ता मत हो यह, नाराज मत हो यह, सत्य कड़वा होता, पानी पीले जे बोले चलिए, बोलिये, बोलिय सत्य बोलेे? कि दुबारा बोली आपके आवास तोड़ी साथ दुबारा बोली एक बार पूरी बार आप अम लोगों को भूलाते हैं आप बताइए मुझे नहीं पता आप बताइए पता है आपको ने ने पटाइए आप बताइए नहीं पता मुझे नहीं पता आप बताईए अबखा और ओन रिकोर्ड हर्याना के मुझ्धा मंतरी ने बुला है धिजिस्थ को जी अब मतलब तो समझते हैं आप इंचेंडा को बाइखो नहीं हूँ बहां की भाशा को नहीं सम बात है कुछ कहने के उन्होंने कहा जैसे तैसा जवाब बो ठीक है तो उन्हों ने कहा और और किसालों को कुछलने का कामिति उन्हें आप पात कर रहे सिस्मोह तुरली में BCD के विदायक थी जो आप बात कर रहे हैं BCD के विदायक थीूँ टी हूँ सिرف किया अगए आप भी में किया रहें वृड़ के उसलिगां क है आप विदायक की रिवाल है प्रक्रिया बताइए कैसे राज करेंगे आप कहने बता है आ अपको लगता आसब मेरेन ने अभीजों algumas सुनिये आप कानून से उपर आप प्त्रीक आप कहते आप सीधा एप Buch Kitty विधायक को मारेंगे आप इलाज करेंगे किस ने का ही आप 3 départ Tक सब्सक्राइब करें आप के लाज करेंगे अब कि अबलाइब विधायक फब्राक प्रभिभी मारें कि मारें आपका इलाज तो टीवी पर दिख रहा है सामने ने बीच पे स्क्रीन पर जो विजुल चल रहे है उस पर आपका इलाज दिख रहा है मुझे ये बताईए जो 9 लोगों की जो हत्या हुई है जो 9 लोगों की जो मौत हुई है अब ऐसे में आपको नहीं लगता कि राकेश टिकेट के खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए इसलिए होना चाहिए क्योंकि उनी की वज़ह से उब्दरब हो रहा है उनी की वज़ह से सियासत वो तो अपनी सियासी रोटिया से रहे है आम किसान बर रहा है इस तरीके से उनी की वज़ह से दंगा हो रहा है उनी की वज़ह से पांच पांच लोगों की जान चली चार हमा अगर पूरी तरीके से अगर आपकी तो शांती के साथ इसको एक्सेप्ट करिए ठंडा पानी पीजिए और नमस्कार कीजिए राम-राम कीजिए ठीक है सिर्फ बकवास करने से पुछ नहीं हो नहीं मेरे किसानों की हत्या हुई है नहीं मेरे किसान भाईयों की जो यह राकेश्ट कैट की सियासत के चलते जो उन्हों ने ठक रहा है जो वो लगातार कह Major की जगणा कर सका lotion Detained खनू उख गयाऊं की जवाब कॉन देगा आप बीजेभी के प्रिंसिपल होएगा जी पीजेभी के प्रिंसिपल होएगा आप किसानों का प्रिंसिपल हूं आप बताएए आप किसके हैं आप कटफितली है क्याँ सबसक्रों सब्सक्राइब अभी छाहिए उन पर टुनापल करता है कि फायर होगे है को Ж峰 होगे है टीक है उननुमित कि फायर हो गई ठीक है अतरा के टिक है इस थिक फायर across आपर फायर क्यों नहीं होनी चाहिए हम पर फायर हो गई है कि अफायर हुई है एफायर हुई है राकेट इस को नहीं होनी चाहिए है जैसे घरब्दार कि उतल नहीं करो bang करो जैसे घरफ़्थार कि यह सब्सक्तर करो जैसी घरफ़्थार कि एक अड़ा है आप अगर पीजेपी के आपके अगर सरकार बात मानती हो आप अगर आप अगर आप अगर अगर आप तो पुझे लग रहा है बीजेपी के एजेंट बनेगे अगर कुछ कहने को कुछ ना बचे और एक्सपोज हो जाओ साफ पता चल जाए कि तुमारी नियत क्या है आपकी मंच्या क्या है उत्तर प्रदेश को जलाने की जो आपकी साजिश है अगर उसका भंडा फोड हो जाए तो बीजेपी के एजेंट बोलो चाहें का एजेंट बोल को बनारस क्या किसी भी झगा को छोड़ने वाले हैं नहीं सबको चौकनना होने की जरूत है समय बड़ा ही विप्रीद चल रहा है क्योंकि सियासत जो है चुनाव नजदीक आ रहे हैं ऐसे में एक तरफ राकेश टिकैज जो है किसकी कटपुतली है खर वो तो अभी नहीं पता है लेकिन अब कुछ करने के मूर से है तो ऐसे में सभी को चौकनना होने की जरूत है और बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहे हैं नीवस्वोल इंडिया के साथ धर्लवादिया कि अ कि अ कि अ कि